सुनिये त्रेता युक की बात है प्रम्मा जी देवराज इंद्र अगनी वायू आधि सारे देवता सब्त रिशिगन और पित्वी देवी सब मिलकर वैकुंठ लोग जा पहुंचे करण शुहांगम लक्ष्मी कांतम कमल नयनम योगि भिर्दान गम्यम वन्देशनुम भवै हरम सर्व लोग एक नाथम हे देवताओं के स्वावे शर्णागतों के रक्षक आपकी जय हो है करपालू आपकी लीला अत्भुत है उसका भेत कोई नहीं जानता है कोई भी उसको जानने का अभीमान नहीं कर सकता है और उसे वही जान सकता है जिस पर आपकी करपा हम पर करपा करने प्रफूर पापो कर नाश करने वाले नारायन हमारी सोधिलें प्रभू देवी प्रित्वी एवं समस्त देवता अपने मन वचन और कर्म से चतुराई छोड़कर आपकी शरण में आये हैं ए अविनाशी हमें दर्शन देकर हमारा उपकार करें प्रभू हे भक्त वस्सल भगवान हे आशरणों के शरण हमारी रक्षा कीजिए प्रभू हे श्रीपति आप ही मेरे पालक है आप ही मेरे रक्षक है नाथ आप ही के आदेश पर मैं इस मृत्यों लोग के समस्त जीवों को आश्रे देती हूं उनका भार उठाती हूं सब कुछ सेहन करते हुए मैं उनका लालन पालन करती हूं किन्तु ये राक्षस राज रावन मुझे ऐसी पीड़ा दे रहा है जो मेरे लिए असेहनिये हो गई है अपने बल के मद में चूर होकर रावन चारो और आतंग फैला रहा है जिसे भी वो थोड़ा बलवान समझता है उसे ये उनमादी रावन युद्धम देही युद्धम देही कहकर युद्ध के लिए ललकारता रहता है और जो निर्बल और शांती प्रियजीव हैं उसे भी बिना कारण सताता रहता है रावन और उसके राक्षस रिशियों को यग्य नहीं करने देते मुलियों को तपस्या नहीं करने देते और अपने मनोरंजन के लिए निर्दोश जीवों की हत्याएं करता है पूरी प्रित्वी पर रावन ने स्त्रीयों के अभारण और अत्याचार का अभियान चला रखा है कोई भी स्त्री कहीं भी सुरक्षित नहीं हे विशंभा उसका ये अत्याचार देख मुझे मां का रिद्य फटा जाता है मुझसे अब और सेहन नहीं होता प्रभू मुझे इस राक्ष से मुक्ति दिलाईए हे विश्णुदेव हम देवताओं को भी यह रावण निरंतर प्रतारित कर रहा है हम देवता प्रकृती के नियमों की रक्षा करते है हमारे कारण कोई भी तत्व अपनी मर्यादा भंग नहीं करता है किन्तु रावण हमें भी सनातन नियम तोड़ने के लिए विवश करता है और उसके भाय के आगे हम सब कुछ नहीं कर पाते हैं मेरे मार्ग में पाधा है एंद्र तेरा ये तुस्साहस अपने मेगों के द्वारा तु मुझे रोकना चाहता है अपनी पराज है पूल गया क्या कहें तु याद दिलाओं या एक बार फिर मुझे से टकराना चाहता है यदि यही इच्छा है तो आ आना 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 अट आपने बादल नहीं तो मैं अभी ये सिक्षन तेरा उपचार करे देता हूँ हाँ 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 अ अच्छे बहुत अच्छे शची पति इंदर तुमने शीगर ही समझ लिया कि मेरी मित्रता में ही तेरा हित है सूर्यो देफता ते क्या कर रहे हैं आप अपने सम्राठ से कुछ सीखिए और मेरा अनुकूल रहा कीजिए देखते नहीं आपकी किरणों के ताप से कैसे मेरा माथा जला जाता है और हाँ वो चंद्रदेव उस चंद्रदेव से कहो वाता वरण को थोड़ा शीतल है जाओ हुआ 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 हम आपकी शरण में हैं हे अक्षर शिग रही हमारा उधार कीजिए श्रीपती नहीं तो यह सारी व्यवस्था नश्ट हो जाएगी जगत्पिता ब्रह्मा का बर्दान पाकर यह रामन मनमाना हो गया है इस समय ब्रह्मान में उसे अनुशासित करने की शक्ति किसी के पास नहीं है हे प्रफु क्या उस आतिताई से हमें कभी मुक्ति नहीं मिल पाएगी आप निराश नहो ब्रह्मन मेरी प्रतिग्या है कि जब-जब गौ माता, विप्रजन, संत समुदाए और देवताओं पर विपत्ति आएगी जब-जब अविश्वास, अनाचार और अधर्म की वृत्ति होगी और धर्म की हानी होगी जब-जब भक्त मेरा उपास करेंगे मेरी भक्ती को अंध विश्वास समझेंगे और तब मैं सज्जनों की रक्षा के लिए और दुर्जनों के विनाश के लिए यग्ये की वैदिक मर्यादा और धर्म की स्थापना के लिए मैं अवतार लूगा मेरी ये प्रतिग्या अटल है भक्तों की रक्षा के लिए मैं अवश्चे अवतार लूगा भगवान विष्णों की जाए भगवान विष्णों की जाए भगवान विष्णों की जाए जाए भगवान विष्णों की जाए भगवान विष्णों की जाए भगवान विष्णों की जाए भगवान विष्णों की जाए पूर्वकाल में रावण ने कठोर तपस्या की थी और प्रह्माजी से परदान ले लिया था कि उसे देवता, दैत्य, गरुड, नाग, यक्ष आदी कोई भी ना मार सके किन्तु उस समय उसने मनिश्यों का नाम नहीं लिया और ये तिरसकार से कहा कि मनुश्य तो उसके लिए तिनके के बराबर है अहंकार सदैव पतन का कारण होता है रावण के भी विनाश का कारण उसका अहंकार बनेगा क्योंकि शीगरी मैं मनुष्य रूप में अफ़तार लेकर दुराचारी रावन का वद्ध कर दूँगा धे पुश्युत्म हमें क्या करना होगा आदेश दीजी प्रभू आप सब भी प्रित्वी पर अपने अपने अंच्चों से वानर कुल और रिक्ष कुल में अफ़तार लीजिए समय आने पर रावन के विरुद धर्म युद में मैं आपकी सहायता लूगा आप समस जगत के पालक हैं ये धर्णी धर आप से ही ये ब्रहमान जन्म लेता है और आप ये प्रहलाइकाल में इसे अपने में लीन कर लेते हैं ये प्रभू रावन के विनाश के लिए आपका एक कटाक्षी परियाम्त है फिर भी आप हमारी सहायता चाते हैं हे प्रभू हमें आशीरवाद दीजिए कि हम आपकी लिला से मोहित होकर अंकारी न हो जाएं आपकी दीदी देवी रुक्मनी प्रेम में समर्पण तो करती हैं किन्तु प्रदर्शन नहीं फिर भी मेरे प्रती उनका गहन प्रेम वो कुछ अफसरों पर कुछ आगर हो ही जाता है क्या बात है प्रिये कुछ कहना चाहते हैं कुछ भी तो नहीं नात ये नरा अफदार मैं धर्म की स्थापना के लिए ले रहा हो प्रिये किन्तु कोई भी धर्मकारे धर्म पत्नी के बिना बूरा नहीं हो सकता आप मेरी सहचरी हैं आपको ही एदायत्व निभाना होगा इस अफदार में मैं अनाचारी राक्षसों का वद्थ तो करूँगा ही किन्तु ये अफदार लेने का मेरा उद्देश्य अपने जीवन चरित्र के माथ्यम से सदाचार का अदर्ष प्रस्तुत करना है मनुष्यों की शिक्षा और प्रेणा के लिए मैं सत्य और धर्म के दो पैरों पर चलूँगा और जीवन की मर्यादाओं पर अडिक रहोंगा मेरा ये अफदार मर्यादा पुरिशोत्तम के नाम से प्रसिद्ध होगा ओम नमा शिवाई य्रीवन के चलूँ के लिवन फहोंगा आप, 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 आप ये किसका जाप करें, महादेव? राम मेरे राम राम कैसी शीत दलता है इस नाम में? अनादी काल से ही यह नाम इस जगत का सबसे सिद्ध और सरल मंतर है वो कैसे महादेव? ओम नमो नरायन मंतर से विजाक्षर रा और ओम नमो शिवाय मंतर से विजाक्षर मा को मिला देने से इस राम मंतर की रशना होती है इस अमूल ले मंतर में भगवान विश्णू की कल्यान कारी शक्ति के साथ मेरी शक्ति का विवास है यह मंतर सरमंगल कारी है मोक्ष कारी है और सभी प्राडियों के कल्यान की राम बान और शदी है आपकी महिमा नेराली है पुले लान आप जब उग्र रूप धारन करते हैं तो तीनों लोग कांपने लगते हैं और जब प्रेमगन होते हैं तो ऐसे कि देखने वाला भी आनन्द में हो जाए जो आनन्द मेरे मन में जागा है शीग रही वे पूरे पृत्वी लोग पर छाजाएगा वो कैसे महादेव? क्योंकि आपके जो परम रहस्य महान भाई भगवान विश्नु है न वे मनुष्य रूप में चन्द लेने वाले और इस मनमोख अवतार में उनका नाम होगा श्री राण वे मेरे भाई अवशे हैं नंदिशो परिंतु आपके प्रेम और समर्पन के समख मेरा प्रेम तो कहीं ठहता ही नहीं विश्यों ने भी तत्य कहा है शिवाय विश्न रूपाय शिव रूपाय विश्नवे शिवस्त हिर्दयम विश्नु विश्नोस्त हिर्दयम शिवा अर्थाथ शिव विश्नु का रूप है और विश्नु शिव का रूप है शिव विष्णू के हिर्दय में वास करते हैं और विष्णू शिव के हिर्दय में परन्तो महादेफ, श्री नारायन को airport लेने की क्या आवर सकता है फिर जब जाहें तब, अपने चक्र से रावन के दसों से काट सकते हैं नश्यत ही काट सकते हैं शैलपुतुरी किन्तु श्री हरी ब्रह्मा जी के वर्दान की आवहिलना नहीं करेंगे किन्तु ब्रह्मा जी अगवान विश्नु और मैं तीन अलग अस्तित वावश्चे किन्तु मूल में हम तीनो एक ही है मवानी इस रावण ने दस सहस्त्र वर्शोतर बड़ी कठिन तपस्या करके इतने शुपकर्मों का संचे कर लिए कि ब्रह्मा जी को बात दे होकर उसे मन्चाह वर्दान देना ही पड़ा और तब से वह अजे होकर अत्याचारी होगी इसलिए जब तक उस पापी के पूर फुर्णियों का च्छे नहीं हो जाता है उसका भद नहीं किया जा सकता अब उसका काल निकट आता जा रहा है और शीग रही भगवान विश्नु श्री राम का अव्तार लेके उसका अंकर डालेंगे और उनके इस कार्रे में मैं उनकी सायता करूँगा आप महेश्वर? हाँ भवानी भगवान विश्नु के इस राम अवतार के साथ साथ मेरा आंशिस वानर कूल में उत्तम वानर हनुमान बन कर जनम लेगा